हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी के लिए ganit Mein pass hone के लिए एक ज़बरदस्त का ट्रिक लाए हैं। फ्रेंड्स, इस ट्रिक को यदि आप अपनाते हैं तो आप बोर्ड के पेपर में 100% गारंटी देते हैं कि आप कभी फेल नहीं हो सकते। फ्रेंड्स देखिए, इसमें क्या है कि बिना कुछ पढ़े यदि आप अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं तो आप कैसे पास हो सकते हैं, क्या ट्रिक आप अपनाएंगे कि आप अच्छे नंबरों के साथ-साथ आप एग्ज़ाम को पास कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपका क्या होना चाहिए ganit Mein pass hone ka trick. और ये ट्रिक क्या है कि 95% लाए बिना पढ़े गणित में, यानी गणित में अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं फिर भी इस ट्रिक को आप अपनाते हैं तो नब-, 95% आप आराम से ला सकते हैं। फ्रेंड्स इसमें आपको तीन तरीका समझाएंगे, इस तीन तरीके को आप समझ लेते हैं और सीख लेते हैं तो आप अच्छे तरीक़ा से एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। और जो देखिए स्टेप बाय स्टेप लिखने का तरीका भी आपको समझाएंगे, बहुविकल्पीय प्रश्न आपको कैसे करना है इसके बारे में भी आपको समझाएंगे, जिससे टीचर खुश होकर पूरा नंबर देगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा यदि इस ट्रिक को आप अपनाते हैं। फ्रेंड्स आप सभी के लिए क्या है कि इसमें कमज़ोर छात्र भी फेल नहीं होगा। देखिए फ्रेंड्स, यदि इस ट्रिक को यदि अपना लेते हैं जो बताने वाले हैं आप सभी को, तो कमज़ोर से कमज़ोर छात्र भी फेल नहीं होगा। और अभी तक यदि आप मैथ में कुछ नहीं पढ़े हैं तो आप अच्छे न, अच्छे नंबरों से पास होने वाले हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी का जो है 21 फरवरी को गणित का पेपर होगा, ठीक है। आज सभी को पता होगा, अगर टाइम टेबल आ चुका है आप सभी का क्या 21 फरवरी से पेपर है। पूर्णांक जो रहेगा 70 नंबर का रहेगा, ठीक है। और समय जो मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का मिलता है, जिसमें 3 घंटा का पेपर होगा और 15 मिनट जो मिलता है आपको क्या मिलेगा कि आप पेपर को अच्छे प्रकार से पढ़ें और समझें कि इसमें कौन सा प्रश्न करना है, कौन सा प्रश्न नहीं करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ गणित का जो पेपर है इसका पूरा पैटर्न आपको समझा देते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन पहले आएगा। इसको समझाने के बाद आपको बताएंगे कि बहुविकल्पी प्रश्न जो आएंगे उसको कैसे करना, किस ट्रिक से करेंगे कि एक भी प्रश्न गलती नहीं होगा फ्रेंड्स। और आपको यदि लघु उत्तरीय अति लघु उत्तरीय प्रश्न नहीं लिखने आता है तो मैथ के पेपर में किन बातों का ध्यान देते हुए लिखेंगे जिससे आप 100 का 100% गारंटी देते हैं कि आप कभी भी बोर्ड के एग्ज़ाम में गणित में कभी फेल नहीं हो सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपका जो गणित का जो नया सिलेबस आया उस नया सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका खंड और खंड ब दो भागों में प्रश्न बता बटा होगा। इसमें बहुविकल्पी प्रश्न होंगे जो 20 प्रश्न आएंगे और 20 का एक एक नंबर का रहेगा, जिसमें टोटल कितने नंबर का पेपर रहेगा, 20 नंबर का बहुविकल्पी रहेगा। इस बहुविकल्पी को आपको प्रूफ के साथ, ठीक है, प्रूफ के साथ दिखाएंगे फ्रेंड्स कि जो ऑप्शन आपको बता रहे हैं उस ट्रिक को अपनाएंगे तो आप उस प्रश्न को कैसे सही करेंगे, आपको प्रूफ भी दिखाएंगे। बस आप वीडियो अंत तक देखें फ्रेंड्स, स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आप फेल भी हो सकते हैं, ठीक है। बातों का आप ध्यान दीजिएगा। देखिए दूसरा भाग खंड ब होगा। खंड ब में क्या होगा, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न का जो पहला प्रश्न होगा उसमें छः प्रश्न होंगे, प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का होगा, तो कितना नंबर होगा, छः दुना के बारह, तो पहले में टोटल बारह, ठीक है, बारह नंबर का रहेगा। अच्छा वो प्रश्न आपको हल करना रहेगा। इसमें से दूसरा प्रश्न आएगा छः, छः प्रश्न रहेगा, इसमें से आपको पाँच करना रहेगा, ठीक है, छः में से पाँच करना रहेगा। प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का रहेगा, चार नंबर का, तो छः चौको चौबीस हो जाएगा, मतलब एक प्रश्न छोड़ देंगे, यानी पाँच ही करना है, ठीक है। अब तीसरा जो आएगा दीर्घ उत्तरी में आएगा, दो सवाल में से, दो सवाल में से आपको एक करना रहेगा। दो सवाल देगा अथवा करके आता है, उसमें से एक करना रहेगा, प्रत्येक कितने नंबर का रहेगा, छः नंबर का रहेगा। आपका अगला प-, चौथे नंबर का रहेगा, दो सवाल रहेगा जिसमें से एक करना है, प्रत्येक का, का नंबर का रहेगा, छः नंबर का ये भी रहेगा। पांचवा नंबर का जो प्रश्न आएगा, दो सवाल रहेगा जिसमें से एक का नंबर का रहेगा, छः नंबर का रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये पेपर का पैटर्न था, इस प्रकार से सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में आएंगे। चलिए फ्रेंड्स आपको बताते हैं कि बहुविकल्पीय प्रश्नों को क्या ट्रिक लगा के हल करना है आपको। देखिए फ्रेंड्स, जब आपको गणित का पेपर मिल जाए तो उस समय क्या गलतियां स्टूडेंट करते हैं। जो स्टूडेंट मैथ में बहुत अच्छे होते हैं फिर भी उनको अच्छा नंबर नहीं मिल पाता है, कुछ ना कुछ वो गलती करते रहते हैं। तो पहले इस स्टेप को देख लेते हैं कि वो क्या गलतियां करते हैं जिससे वो, आ, कम नंबर से पाते हैं, ठीक है। देखिए क्या होता है, गणित कापी में क्या गलती नहीं करें, आपको इस बातों का ध्यान देना। देखिए आपको क्या करना है, मैथ में देखिए आपका स्टेप मार्किंग होगा, यानी स्टेप बाय स्टेप पे नंबर मिलता है, यानी आप कुछ भी मैथ में लिखें तो ज़रूर आपको एक दो नंबर मिल जाता है, तो स्टेप मार्किंग भी किया जाता है, ठीक है। दूसरा होता है देखिए कभी बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं तो गणित में बहुत अच्छा जानते हैं, वो क्या करते हैं प्रश्नोत्तर संख्या इस पर देखिए प्रश्नोत्तर ऐसे लिख लेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक है। वो सोचते हैं कि बहुत अच्छा लिखते हैं तो क्या करते हैं कि वो डायरेक्ट सवाल लगाना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन आपको यही गलती तो नहीं करना है, ठीक है। क्या गलती नहीं करना है, जब भी सवाल लिखित हो तो उसमें क्या होगा, प्रश्नानुसार आपको लिखना पड़ेगा। प्रश्नानुसार लिखिए और लिखने के बाद उसमें लिखे माना कि, ठीक है, माना एक्स वाई जेड माना जाता है मैथ में, तो इस तरह कुछ मान लेंगे आप, या दिया है जो सिद्ध करने वाला सवाल होता है उसमें क्या चीज़ दिया है आपको वो चीज़ लिखना पड़ेगा। फिर चिन्ह का प्रयोग, चिन्ह का प्रयोग में देखिए आप बराबर का चिन्ह दीजिए या इस तरह चिन्ह दीजिए। यही स्टूडेंट गलती करते हैं कि जल्दी जल्दी सवाल लगाने के चक्कर में वो ये बराबर का चिन्ह या इस प्रकार के चिन्ह नहीं लगाते, जिससे उनका नंबर क्या होता है, कट जाता है, ठीक है। वो सोचते हैं कि बहुत अच्छा हम करके आए, लेकिन वो जब फाइनल रिजल्ट आता है तो वो देखते हैं कि उनका मैथ में कम नंबर मिला है। तो यही रीज़न होता है फ्रेंड्स वो अच्छे से ये चीज़ नहीं दिखा पाते हैं और वो गलती क्या करते हैं, प्रश्नानुसार माना कि दिया है, चिन्ह का प्रयोग ये सब नहीं करते हैं। तो आपको बताएंगे कि कब प्रश्नानुसार लिखना है, कब माना कि लिखना है, कब दिया है, कब चिन्ह का प्रयोग करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, अब बताते हैं आपको ट्रिक, आपको ट्रिक क्या लगाना है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव का प्रश्न जो बहुविकल्पीय प्रश्न होगा मैथ में, उसको हल करते समय आपको क्या ट्रिक लगाना है जिससे आप बहुविकल्पीय यदि 20 नंबर का है तो 20 में आप कम से कम 15 तो सही हो जाए, ठीक है। यदि 15 सही हो जाता है बिना पढ़े तो समझ लीजिए कितना आप लकी हैं, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद एकदम आप लकी हो जाएंगे कि 20 में से 15, देखिए आप कोई साल भर पढ़ता है, आप क्या करेंगे इस ट्रिक को जान जाएंगे तो आप 20 में से यदि 15 सही कर लेते हैं बिना पढ़े तो आप उन लोगों से क्या लकी है, लकी रहेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको पहले बताते हैं कि ऑब्जेक्टिव ट्रिक से कैसे हल करें। इसमें आपको प्रूफ भी दिखाएंगे, प्रूफ दिखाएंगे, ठीक है, कि मैं इस ऑप्शन को क्यों ले रहा हूँ। देखिए आपको जो ऑप्शन मिलेगा, देखिए आपको चार ऑप्शन मिलेगा। जैसे पहला सवाल है, पहला में ए बी सी और डी इस प्रकार मिलेगा, चार ऑप्शन रहेगा। तो इसमें से आपको हमेशा बी वाला ऑप्शन सही कीजिएगा या सी वाला, इन दोनों में से ही सवाल सही होता है और मैक्सिमम आपका सी वाला ही सही होता है। अभी आपको प्रूफ दिखाएंगे, चलिए पहले प्रूफ देख लीजिए जैसे जिससे आपको यकीन हो जाए ये हम झूठ नहीं बोल रहे हैं। देखिए आपका ये 2022 का गणित का पेपर है ना, अब इसमें दिखाते हैं कि पांच बहुविकल्पी, पाँच छः बहुविकल्पी प्रश्न पूछा गया जिसमें से कौन सा सबसे ज़्यादा सही होता है। देखिए आपको सभी खंड कीजिए, बहुविकल्पी वाला प्रश्न है कि संख्या एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड होगा। अब इसका देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, दो वाला, दो का मतलब हुआ बी सही है। कौन सा सही है, बी सही है। इसमें देखिए खंड ख में कौन सा सही है आपका, सी सही है। गिनते रहिएगा आप, खाली सिर्फ गिनते रहिए। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, इधर दिखाते हैं आपको इस वाले प्रश्न को देखिए, देखिए यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है, सी सही है। तभी आपको बताएं बी सही, बी सही होता है या सी सही होता है, यही दोनों सही सबसे ज़्यादा होते हैं। प्रूफ के साथ देख लीजिए फ्रेंड, जिससे आपको यकीन हो जाए। देखिए ये वाला पाँचवें नंबर का, इसमें कौन सा सही है, तीसरे नंबर का, तीसरे नंबर का मतलब क्या हुआ, सी सही है। कौन सा सही है आपका, सी सही है। चलिए एक और सवाल दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स कौन सा सही है, बी सही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप प्रूफ देख के यकीन कर सकते हैं कि आपके बोर्ड के एग्जाम में जो प्रश्न पत्र बढ़ता है उसमें मैक्सिमम जो सवाल होता है बी सही होता है या सी सही होता है। तो यहाँ पे आप प्रूफ देख चुके हैं जिससे आपको यकीन हो जाएगा बी या सही। और बी और सी में से कौन सा ऑप्शन सबसे ज़्यादा सही होता है, तो सी वाला सही होता है, ठीक है। तो सी वाला सबसे ज़्यादा सही होता है। यदि आप इस ट्रिक को लगाते हैं तो 20 में से 15 क्वेश्चन कहीं नहीं गया फ्रेंड्स, ठीक है। 20 में से आप पंद्रह प-, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन सही कर ले जाएंगे, ठीक है। इस ट्रिक को आप देखते रहिए। देखिए फ्रेंड्स नोट में क्या देखना है, जो प्रश्न पहले, अब देखिए जैसे आपको पेपर मिल गया, इस बहुविकल्पीय प्रश्नों को क्या कीजिएगा फ्रेंड्स, एक और बात ध्यान दीजिए कि बहुविकल्पीय प्रश्न को हल करने के लिए कि आप लास्ट में कीजिएगा। आप अंत में क्यों कह रहे हैं, जैसे आपका 3 घंटा का पेपर है ना, 3 घंटा में आपका जो 2.5 घंटा बीत जाए, 2.5 घंटा क्या हो जाए, बीत जाए, यानी 2.5 घंटा जब बीत जाए तब बहुविकल्पीय करिएगा। क्यों कि देखिए आपको क्या करना है कि हो सकता है कि आपके दोस्त बगल में जो स्टूडेंट बैठा होगा वो बता कुछ, वह भी बहुविकल्पीय बता देगा, तो क्या होगा, हो सकता है कि कुछ स्कूल की तरफ से सहायता भी मिल जाए। समझ सकते हैं बात आप, इशारा कुछ समझिए आप मेरे बातों के, हम कहने का मतलब क्या है, ठीक है। आप तो इतना चालाक हैं कि आप इशारों को समझ सकते हैं कि मेरे कहने का मतलब क्या है। इसीलिए कह रहे हैं कि आपको ओ एम आर सीट पे जब हल करेंगे तो उसको आप लास्ट में कीजिए। कब लास्ट में? सिर्फ आधा घंटा बचा रहेगा तब ओ एम आर सीट पे कीजिएगा, भरिएगा गोला, ठीक है। ओ एम आर सीट पे कब भरिएगा? लास्ट में भरिएगा। समझ सकते हैं क्यों बता रहे हैं ऐसा हम आपको, ठीक है। ये ये आप समझ सकते हैं, ठीक है, हम खुल के बता नहीं सकते हैं यूट्यूब पे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। पहले आप जो आ रहा होगा ना उसको क्या कीजिएगा, इस तरह टिक लगा लीजिएगा। टिक लगाने का मतलब क्या होता है कि जैसे ये प्रश्न पत्र आपका है, जैसे ये बहुविकल्पी है, तो यहाँ पे पलट जो आ रहा है, जैसे मान लीजिए ऑप्शन आ रहा है तो इसको टिक ऐसे बस पेंसिल से लगा लीजिएगा कि लास्ट में हमको सिर्फ घेर ओ एम आर सीट पे भरना रहे, ठीक है। इस बात को ध्यान दीजिएगा। चलिए अब बताते हैं आपको। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब देखिए जो प्रश्न पहले आए उसको हल करें। देखिए फ्रेंड्स, कई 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 लोगों से आप मुंह से सु-, हमेशा सुनते होंगे जो प्रश्न पहले आता है उसी को हल करना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे प्रूफ दिखाते कैसे क्या कर रहे हैं। जैसे सभी खंड करना है, जैसे चौथे नंबर का प्रश्न उठाए आप, इसमें से मान लीजिए कि हमको ये लास्ट वाला आ रहा है पेपर में, ठीक, तो आप कोई ज़रूरी नहीं है कि क ख ग करेंगे। आप प्रश्न पत्र पर जब आप जो आंसर सीट आंसर कापी होगा उस पर सबसे पहले प्रश्नोत्तर संख्या चार लिख के घड़ी घ वाला ये वाला कीजिएगा। सबसे पहले आपको पहले कापी पहले पेज पर एकदम साफ सुथरा जो प्रश्न आ रहा हो उसी को कीजिएगा, ठीक है, जिससे आपके एग्जामिनर के दिमाग में आपकी कापी का अच्छा इमेज बने कि ये स्टूडेंट बहुत अच्छा है। और यदि आप कुछ गलती भी करेंगे लास्ट में आते आते ना तो वो सही नंबर पूरा नंबर देता चला जाता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान देना है कि जो प्रश्न पत्र में सबसे पहले आपको आंसर आता है उसी का आंसर पहले देना है आपको, यही ध्यान देना है, ठीक है। बताने का मतलब मेरा ये है। देखिए फ्रेंड्स, अब तो ये हो गया कि जो प्रश्न पहले आए उसको हल करें। अब बात यहाँ पे ये आती है कि हम कौन सा प्रश्न पहले करें। देखिए अब अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय, हमने तो अभी तक मैथ में कुछ जान नहीं रहे हैं, ए बी सी डी भी हमको सही से नहीं आ रहा है मैथ में, तो हम अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को कैसे हल करें। देखिए फ्रेंड्स, जैसे यहाँ पे आप ये लेंगे 2022 का पेपर है फ्रेंड्स, देख लीजिए, ठीक है, इसी बहाने 2022 का पूरा पेपर देख लीजिए आप। यहाँ पे देखिए बहुविकल्पी हो गया, बहुविकल्पी को छोड़िए। अब यहाँ पे जैसे आएंगे सभी खंड कीजिए, जो एक एक नंबर का आपका जो पेपर आएगा इस साल दो दो नंबर का रहेगा, ठीक है, इस तरह जो लिखित रहेगा दो दो नंबर का। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे ये पढ़ेंगे प्रश्न, जैसे मान लीजिए नहीं आ रहा है तो आप क्या करेंगे कि इस तरह उठाएंगे, ठीक है। आपको जो प्रश्न जो लिखित लगे जिसमें माना, जैसे देख लीजिए यहाँ पे है नहीं वाला सवाल, सिद्ध कीजिए, सिद्ध कीजिए। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या लिखिएगा, प्रश्नोत्तर देखिए फ्रेंड्स यहाँ से रेड से हम लिख रहे हैं, रेड यूज मत कीजिएगा, ठीक है। हम बस बताते समय तीसरा का कौन सा है, तीसरा का ग है ना, तीसरा तीसरा लिखिएगा, इस तरह ग कर लीजिएगा और यहाँ से ये कर लीजिएगा। अब देखिए इस पर जो सिद्ध करने वाला मान लो हमको कुछ नहीं आ रहा है तब बता रहे हैं, और फ्रेंड्स आ रहा है तो आप तो एक तरफ से हल कर सकते हैं पूरा। तो इसमें क्या करना है कि ये देखिए चित्र में ए डी लंब बी सी है तो सिद्ध कीजिए कितना बराबर इतना, सिद्ध करने वाला सवाल है। तो आप पहले क्या कीजिएगा कि इसका चित्र ऐसे बना लीजिएगा, एकदम साफ सुथरा बनाइएगा फ्रेंड्स, जिससे एग्जामिनर यदि इसमें आप गलती भी करते हैं तो एग्जामिनर समझे कि आप बहुत बड़े बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं, ठीक है। यहाँ बी हो गया, डी हो गया, सी हो गया, ए हो गया। अब देखिए इसको लिखेंगे कैसे, मान लीजिए हमको कुछ नहीं आ रहा है, अब हमको यहाँ से करना है, इसको सिद्ध करना है ना, इसको क्या करना है, सिद्ध करना है। तो यहाँ पे देखिए अभी लिखने वाली बात जो हम बता रहे थे, यहाँ पे लिखिए दिया है, सिद्ध करने वाला सवाल मतलब याद कर लीजिए कि यहाँ पे क्या लिखना है आपको, पहले दिया है। अब दिया है क्या, देखिए ये दिया है ना, ये ये चीज़ इसी को लिखिए जो दिया है, ए डी लंब किस पे, बी सी पे, ये लिख दिए ना, ये लिख दिए। अब मान लीजिए हमको कुछ नहीं आ रहा है, यहाँ लिख देंगे, जैसे यहाँ पे देखिए एक त्रिभुज ये बना, एक त्रिभुज ये बन रहा है। जब त्रिभुज बन रहा है तो यहाँ पे चित्र में देखिए ऐसे बनाया है, यहाँ चित्र में देख लीजिए ऐसे बनाया है ना, यहाँ पे बनाने का मतलब हुआ कि नब्बे अंश है, ठीक है। यहाँ पे लिख सकते हैं कि दिया है। फिर मान लीजिए कि माना, इस तरह बढ़ा चढ़ा के लीजिए, माना ए डी क्या है, ए डी जैसे ए डी क्या है, लंब है, किस पे, बी सी पे, बी सी पे लंब है, इतना लिख लिए। फिर यहाँ से लिख देंगे सिद्ध करना है, जो यहाँ पे दिया है फ्रेंड्स, देखिए क्या दिया, सिद्ध कीजिए, कितना सिद्ध किया, बस इसी को लिख दीजिए। यहाँ पे लिखेंगे सिद्ध कीजिए, थोड़ा लाल पे आप ब्लू पेन और ब्लैक पेन का ज़्यादा यूज कीजिएगा ना, सिद्ध कीजिए, ठीक है, सिद्ध कीजिए। अब देखिए सिद्ध करने में क्या है, जो यहाँ पे लिखा है उसी को लिख दीजिए। क्या लिखेंगे, देखिए A B square plus C D square बराबर क्या सिद्ध करना है, B D square plus A C square. अब ठीक है, इतना लिख लिए। लिखने के बाद यहाँ पे हल लिखिए, हल लिख दीजिए। अब लिखने के बाद जानते हैं दो त्रिभुज, देखिए ये त्रिभुज ये त्रिभुज है ना, त्रिभुज का नाम लिख लीजिए। अब फ्रेंड्स स्टेप बाय स्टेप सीखिए, ठीक है। देखिए क्या है, ए बी डी तथा एक त्रिभुज ये, एक त्रिभुज ये है, ए यानी त्रिभुज लिखे, त्रिभुज ए डी सी में, ऐसे लिखेंगे आप। लिखने के बाद अब हमको कुछ नहीं आ रहा फ्रेंड्स, इसके बाद इसके बाद हमको कुछ नहीं, मतलब ये तो आपके सवाल में स्वयं दिया था। यहाँ पे मान लीजिए कि इतना लिखने के बाद हमें कुछ नहीं आ रहा, तो इतना लिख देंगे ना, लिखने के बाद सीधे लिख दीजिए प्रूफ, ठीक है, इति सिद्धम लिख दीजिए, इति सिद्धम, सिद्धम लिख दीजिए, इति सिद्धम, डायरेक्ट इति सिद्धम लिख के बस उसी को उतार दीजिएगा, A B square plus C D square बराबर B D square plus A C square. देखिए फ्रेंड्स, इतना लिख देंगे तो आपको स्टेप मार्किंग मिलता है। यदि ये सवाल आपको 4 नंबर में आता है ना, तो 4 नंबर में से 2 नंबर कहीं नहीं गया, 2 नंबर पूरा का पूरा देगा। तो फ्रेंड्स हर सवाल में आपको इसी तरह करना है, किसी सवाल को आपको छोड़ के नहीं आना है। समझ में आ गया बात? यदि आप इस ट्रिक को अपनाते हैं, यदि आप कुछ नहीं पढ़े हैं, यदि 70 नंबर का पेपर आपका आ रहा है तो 70 में कहीं नहीं गया है कि आपको 50 नंबर ना मिल जाए, ठीक है, इस ट्रिक को। और फ्रेंड्स एक लास्ट में जाते जाते बात आपको ये बताना चाह रहे हैं कि देखिए जो स्टूडेंट अच्छे से तैयारी कर रहे हैं वो इस ट्रिक को ना अपना, ठीक है। जो स्टूडेंट अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, जिनको मैथ में ए बी सी डी कुछ नहीं पता है, तो ये इस ट्रिक को अपना सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट सीरियस होकर board exam की तैयारी कर रहे हैं वो इस ट्रिक को ना अपना, वो अपना अच्छे से तैयारी करते रहें, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आपको वीडियो कैसा लगा, आपको यदि पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में इसके बारे में बता सकते हैं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करें।